Hello guys, welcome back to my channel. So guys, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इंटर्जेक्शन. So guys, previous video में भी हमने इंटर्जेक्शन को डिस्कस किया था. आज भी हम इंटर्जेक्शन के बारे में पढ़ेंगे. So guys, इंटर्जेक्शन के से मैंने आपको बताया था कि Intersections are the word used to express some certain feeling or emotion. Intersections वो वाले words होते हैं जो क्या express करते हैं हमारी certain feelings को जा emotions को follow करते हैं. याँ पर मैंने दो example भी दे रखे हैं. The first one is the wow that's really great news. Wow ये बहुत ही जादा great news है, अच्छे news है. Wow जो है that shows the intersections. So guys, जैसे second वली दी है. I have examined past the exam. So जो बहुत खुश हो रहा है कि मैं जो exam है उसको pass कर चुका हूँ. So guys, ये आपका intersection का meaning होता है और ये दो examples है. Next, filling the blanks with the most suitable intersection in the following options. The first sentence is dash. That hurt me more than I thought it would. वो कह रहा है कि ये मुझे बहुत जो hurt किया जितना कि मैंने सोच चा था. So guys, इसमें जो right answer है वो रहेगा आपका ौच. वो कहता है, ौच that hurt me more than. वो कहता है, इसलिए मुझे बहुत जादा hurt किया जो कि मैं सोच रहा था. तो ये आपका sudden feeling है एकदम से जब आपको कभी लग जाती है. जग ये आप तो एकदम से मुझे निकल जाता हूच. तो ये आपका intersection है, sudden feeling है जब आपकी निकल जाती है. तो second one is, suitable intersection आपने यहाँ पर फिल करना है, dash that is new. वो कहता है, ये जो है, ये बिलकुल new है. तो यहाँ आप क्या लगाएंगे, यहाँ well, that is new. वो कहता है, अच्छा, ये बिलकुल ठीक है, because that is new. तो यहाँ पर well जो है, that shows the emotions or sudden feeling. तो that well is the right answer. dash we got the tickets to the movie premiere night, वो कहता है, हमने क्या वो कर ली, हमने tickets मिलगी हमें, movie की premiere night की, तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर हम शो करेंगी, EP, मतलब जब हम बहुत excited हो जाते हैं, तब भी आप EP का word यूज करते हैं, तो ऐसे हम daily life में EP का कम ही यूज करते हैं, जब हम बहुत चिलात कभी ऐसे, इसको हम short में भी बोल देते हैं, तो कभी यहाँ पर आपका EP दिख रहा है, तो हम EP ऐसे बोलते नहीं है, हम ऐसे कर देते हैं, तो यह सब आपका जो है, that shows the sudden feeling, okay, the next dash, I don't want to do in this way, वो कहता है, मैं यह ऐसा नहीं करना चाता था, ठीक है, I don't want to do it in this way, वो क्या हो है, पोड़ा मतलब यहां पर आपकी, वो कहता है, I don't want to do this in this way, मैं यह ऐसा करना नहीं चाहता था, तो ओ जो है, that is the right answer, dash, you did a really great job with that piece of furniture, वो कहता है, वो कहता है, वो कहता है, कि आपने क्या किया था, बहुत ही great job की थी, piece of furniture के साथ, उसको बहुत अच्छा बना दिया है, य जैसे हमने उसे कोई भी, बुट का piece दी दिया, तो हम उसको बोलेंगे, तुम इसको इस तरह से बनाना, तो जब बना देता है, तो we were so happy at that time, तो उसी टाइम पर हम बोलते हैं, wow, this was really great, ना, तो यह जो wow, जो है, यह भी a sudden feeling के लिए है, dash, now I understand what you were trying to say, वो कहता है, अब मैं ज बानता हूं कि what you were, तुम क्या कहने की कोशिश कर रहे थे, वो कह रहे है, ah, no, I understand, अभी मैं यह understand करता हूं कि तुम क्या कहने की कोशिश कर रहे थे, तो ah, यह आपका right answer हैगा, next, that should have really upset you, वो कहता, oh no, that should have really upset you, क्या करेगा, oh no, हम बोलते हैं, oh no, यह जो आपको अगर, यह really upset कर, मतलब चाहिए, ठीक है, that should have really upset you, तो oh no, जो है, वो right answer है, dash, I have not cleared the internal assessment, तो वो बहुत ही मिकलव है, से उदासी में है, तो वो कह रहा है, मैंने जो, alas, I have not cleared the internal assessment, alas, हम, जब आप sadness की feeling पे होते हो, sad होते हो, तो तब आप alas का word use करते हो, ठीक है, यह आपका right answer, next, that was a really brave thing to do, कहता है, यह क्या थी, really brave thing थी, यह करने के लिए, तो यहाँ right answer, brave, brave भी आप जो होते हो, जब आप अच्छी चीज़े करते हो, brave चीज़े करते हो, तो वो अब आप brave का use करते हो, the betting list for the reservation seat is too long, I don't think we would get a seat, वो कहता है, बेटिंग सीट जो है, वो बहुत ही लंबी है, my god, यहाँ पर my god आएगा, हम बोलते हैं, oh my god, यह क्या हो गया, तो यहाँ पर वो कह रहा है, my god, the betting list for the reservation seat is too long, so I don't think we would get a seat, कि हमें क्या मिलेगी, seat मिलेगी, ठीक है, my god is the right answer, dash, you have a baby girl, वो कहता है, congratulations, you have a baby girl, वो कहता है, बहुत खुशी की बात है, कि आपकी क्या होई है, एक baby girl है, तुमारी क्या है, एक baby girl है, congratulations, that is also, shows the sudden feeling, dash, I will not work for your company anymore, वो कहता है, मैं बहुत बहुत वर्क नहीं करूंगा तुमारी कंपनी के लिए, और, टीक है, आप क्या है, आप मैं तुमारी मतरूस की कंपनी के लिए और काम नहीं करूंगा, तो लुक भी बूल सकते, लुक, देखो, I will not work for your company anymore, मैं तुमारी कंपनी के लिए और काम नहीं कर सकता हूं, नहीं करूंगा, मतलब, ठीक है, next, the cake is so delicious, कहा है, yummy, the cake is so delicious, हम बोलते है, बहुत yummy है, बहुत yummy है, यह है, यम्मी जो है, वो taste के लिए हम यूज करते है, dash, my friend Vagar is in no more, is no more with us, वो कह रहा है, alas आएगा, यहां पर कि वो हमारे साथ अब नहीं है, मतलब, उसकी death भी है, dash, we have won the basket well, यहां पी हुरे वो बोलते है, कि because he was so happy at that time, they were so happy, वो कह रहा हुरे, we have won the basket well, हम जीत गे हैं व don't disturb me, कहता है, please, please, please don't disturb me, कोई आप काम करें, कोई आपको disturb करें, तो आपके एक जम से निकलते हैं, please don't disturb me, that is also shows the, your emotions, ठीक है, then, next, dash, I can't believe, I forgot to do my homework, private, वो हो चयता है, मैं विलीव नहीं कर सकता था, कि अपना काम करना भूल गया था, ठीक है, वो हो कहता है, वो कहाकर है, तो भो यूजच छो है, वो हम इस कि उस जीत के यूज जरी करते हैं, जब हम, मतलब, जो काम नहीं करना चाहते है, वो आम से हो जाता है, скाण बूलन नहीं चाहता था लेकिन वो बूल जुका है तो वो यूज़ करता है गोश्ट ठीक है तो गोश्ट जो है that is also one of the intersection next they can dash finish the homework वो क्या कर सकते है they can indeed finish the homework वो सच में अपना homework जो है वो finish कर सकते है they can indeed indeed होते है सच मुझ में ठीक है indeed यहां पर interjection रहेगा next I forget my laptop bag and charger वो कह रहा है मैं अपना laptop bag और वो बूल गया हूँ oops my god मैं यहां पर वो बूल गया हूँ अपना laptop और charger ओपस जो है वो right answer last sentence dash I catch you red-handed मैंने तुम्हें क्या किया है I catch you red-handed मैंने तुम्हें रंगी हाथों पकल लिया था ठीक है पकड़ा था मतलब तो यह आपके guys twenty sentences थे जो आपके intersection के थे I hope कि आपको समझ में आया होगा guys यह बहुत easy है आप क्यूंकि अपने daily life में यह चोट-चोटे words जो है वो use करते रहते हैं बहुत सारे words ऐसे हैं जिनकी यहां पर pronunciation थोड़ा सा लगा आ रही है और आप सोच रहे होंगे कि यह दर हम use ही नहीं करते लेकिन यही words हैं जो हम अपनी sudden feeling और emotions के लिए use करते हैं तो guys यह अप्रोप्रियेट इंट्रेक्शन यह आपके लिए exercise हैं जो आप कल को solve करेंगे I hope कि आप सबने फिल किया होगा तो the first is dash we have won the competition देखे जब भी आप खुश होते हैं यहां पर alas that is used for sadness तो ौच भी जब आपको कुछ pain होती है ओपस भी जब आपको कुछ अच्छा काम नहीं होती है तो हुरे जो है that is used for your happiness तो हुरे जो है वो राइट आंसर है एक है सेकिंड यूर हर्टिंग मी मैं बोल दो ना जब कोई हर्ट करते हैं आउच यू हर्टिंग मी तुम मुझे क्या करें हो हर्ट करें यहां पर चाहेगा I forget my umbrella जब भी आप कुछ भूल जाते हैं कुछ जो नहीं क करना चाहते है वो हो जाता है तो ओप्स का यूज करते हैं ओप्स फॉर्गेट माइं अम्प्रेला कि मैं आई फॉर्गेट माइं अम्प्रेला में बूल गया हूं डैश हर मदर डाइड यस्टड़ी लास जो होता है that is used for sadness तो वह कह रहा है लास मैं आउसकी मदर की कल ने थ बढ़िए भीटी थीक है दैश इट सब्सक्राइब फुर्ट आइटम वह तक था वाओ यह बहुत ही अन बीलीववल मदला अभिश्वास नहीं है मतल वीश्वास ने कर पाते है यह वो चीज़ होई है ठीक है डैश ही हिट यंग फूड आइटम्स मैं क्या करता हूँ यहा performance was the best यहां पर क्याएगा ब्रेव मतलब आपने बहुत अच्छा ब्रेव काम किया कि आपके performance जो है that was the best we are going to Darjeeling next month तो वो बहुत आर फॉस्ट प्रोजेक्ट चीर्स चलो अब हम फुश हैं तो चीर्स करते हैं चीर्स भी हब डनार फॉस्ट प्रजेक्ट हम अपना पहला जो प्रोजेक्ट है वो कर चुके है ठीक है तो जो है that is the right answer I didn't notice you coming तो मैं notice नहीं किया था कि तुम्हां आ रहे हो sorry जैसे कोई आजा तचानक से हम बोलते हैं sorry I didn't notice that you are coming I didn't notice you were coming you are coming मैं notice नहीं किया था कि तुम्हां आ रहे हो ठीक है तो यह आपका sorry जो होगा right answer तो गाईस यह आपकी प्रिविएस ही वो कल का होंवर्क था जो आपको दिया था तो जो प्रिविएस वीडियो जो प्रिविएस आपकी स्लाइड है वो आपका आज का होंवर्क है आप उसको अच्छे से फिल करेंगे तो चैसे इंटर्जेक्शन को पढ़िए अगर आपको नहीं भी समझ आ रहा तो चो मैंने पहले पार शाओ स्वेच में वीडियो बनाएं उसकी उसको अच्छे से पढ़िए उस घ्यान से पढ़िए और अच्छे से उसकी एक्सराइज को solve कीजिए. Thank you guys for watching my video. Okay friends, thanks for watching my video. If you like my video then please like, share and subscribe my channel. Thank you for watching my video.